नवश्कार जाथियों, स्कील और एजुकेशन ये अमरित काल में देश के दो सबसे महत्वपुन्ट टूल्स हैं, विक्सीत भारत के वीजन को लेकर देश की अमरित यात्रा का नेत्रुत्व हमारे युवाही कर रहे हैं, इसलिए अमरित काल के इस प्रसम बजेट में युवाओं को और उनके भविश्च को सबसे जादा एहमियत दी गई हैं, हमारा एजुकेशन सिस्टिम प्रैक्टिकल हो, इंड़स्ट्री ओरियेंटेड हो, ये बजेट इसकी नीव मजबूत कर रहा है, वर्सों से हमारा एजुकेशन सेक्टर रिजी डिजी का शिकार रहा, हमने इसको बदलने का प्रयास किया है, हमने एजुकेशन और स्किलिंग को युवाओं के एप्टिटूड और आने वाले समय की डिमांड के हिसाब से रिजी ओरियेंट किया, राश्ट्रिय सिक्षा नीती में भी लर्निंग और स्किलिंग दोनों पर समान जोर दिया गया है, मुझे खुशी है कि इस प्रयास में हमें टीचर्स का बहुत सपोर्ट मिला, इससे हमें अपने बच्चों को अतीत के बोच से मुक्त करने का बहुत होसला मिला है, इसने सरकार को एजुकेशन और स्केलिंग सेक्टर में और रिफार्म करने के लिए प्रोच्साहित किया है, साथियों, नई टेक्नोलोजी, नई तरह के क्लास्रूम के निर्मान में भी मदद कर रही है, कोवीड के दोरान ये हमने अनुभव भी किया है, इसलिए आज सरकार ऐसे टूल्स पर फोकस कर रही हैं, जिससे एनिवेर एक्सेस अफ नॉलेज सुनिश्चिद हो सके, आज हमारे ए-learning प्लेटफॉर्म स्वयम में तीन करोड मेंबर है, वर्चुल लैप्स और नेशनल डिजिटल लाइबरेरी में भी नॉलेज का बहुत बड़ा माध्यम बनने की संभावना है, DTA चैनल के माध्यम से स्टूडेंस को भी स्थानिय भाषाओं में पढ़ाई का आउसर मिल रहा है, आज देश में ऐसे अनेक डिजिटल और टेकनोलोजी आधारित इनिशेटिव चल रहे हैं, इन सारे इनिशेटिव को नेश्टनल डिजिटल उनिवर्स्टिव से और बल मिलेगा, ऐसे फुचरिस्टिक कदम हमारी सक्षा, हमारी स्कील और हमारे ज्ञान विज्ञान के पूरे स्पेस को बदलने वाले हैं, अब हमारे टीचर्स के भूमिका सिर्फ क्लास्रूम तक सिमित नहीं रहेगी, अब हमारे टीचर्स के लिए पूरा देश, पुरी दुनिया ही एक ट्लास्रूम की भाती होगा, ये टीचर्स के लिए आउसरों के नए द्वार खोडने वाला है, हमारे एजुकेशनल इंस्टिटूशन्स के लिए भी अब देश भर से टीचिंग मट्रियल की अनेक प्रकार की विविदताएं, अनेक प्रकार की विशेस्ताएं, स्थानिय, टच, ऐसी अनेक बातें उपलग्द होने वाली हैं, और सबसे बड़ी बात, इससे गाव और सहर्ज़ स्कुलों के बीच, जो खाई होती थी, वो दूर होगी, सबको बराबरी के अउसर मिलेंगे, चाथियों हमने देखा है, कई देश ओन दे जॉब लर्निंग पर विशेस बल देते हैं, बीते वर्षों में केंद्र सरकार ने अपने युवाओं को आउटसाइड दे क्लास्रूम एक्स्पोजर देने के लिए इंटरंशिप और एप्रेंटरिजशिप को और फोकस किया है, आज नेशनल इंटरंशिप पोर्टल पर लगभग 75,000 एंप्लोयर्स हैं, ये इंटरंशिप की लगभग 25 लाख रिक्वार्मेंट पोस्ट कर चुके हैं, इससे हमारे युवाओं और इंडस्ट्री दोनों को बहुत लाप हो रहा है, मैं इंडस्ट्री और सिक्षा से जुड़े समस्तानों से आग्र करूंगा, कि इस पॉर्टल का अधिक से अधिक उप्योग करें, देश में इंटरंशिप के कल्चर का हमें और विस्तार करना है, साथियों, मेरा ये मानना है, एप्रेंटिप सिप्स हमारे युवाओं को फ्यूचर रेडी बनाने में मदद करती हैं, हम भारत में एप्रेंटिप को भी बढ़ावा दे रहे हैं, इसमें हमारी इंडर्स्ट्र को भी उचीद स्किल्स से जूड़ी वर्कफोर्स की पहचान करने में भी आसानी होगी, इसलिए इस बजेट में करीब पचास लाख युवाओं के लिए नेशनल एप्रेंटिप प्रमोशन स्कीम के तहट स्टाइपन का प्रावधान किया गया है, यानि हम एप्रेंटेशिप के लिए बातावण भी बना रहे हैं और पेमेंट्स भी इंडर्स्ट्री को मदद दे रहे हैं, मुझे विश्वास है कि इंडर्स्ट्री इसका भरपूर लाब उठाएगी, साथियों, आज भारत को दुनिया मैनुफेक्टरिंग हब के रुपए देख रही हैं, इसलिए आज भारत में निवेश को लेकर दुनिया में उत्साह है, ऐसे में स्कील वर्कफोर्स आज बहुत काम आती हैं, इसलिए इस बजेट में स्कीलिंग पर बीते वर्सों के फोकस को हमने आगे बढ़ाया है, प्रधान मंत्री काउशल विकास योजना 4.0 आने वाले वर्सों में लाखो युवाओं को स्कील, रिस्किल और अप्स्किल करेगी इस योजना से आदिवासियों, दिव्यांगों और महिलाओं की जरुरत के अनुसार टेलर मेड प्रोग्रेम्स बनाई जा रहे हैं, साथ ही इसमें इंडस्टी 4.0 जैसे AI, Robotics, IOT, Drones, ऐसे अनेक सेक्टर्स के लिए भी मैन पावर का निर्मान किया जा रहा है, इससे इंटरनेश्टर्ल इन्वेस्टर्स के लिए भारत में काम करना और आसान होगा, भारत में इन्वेस्टर्स को रिस्किलिंग पर ज्यादा उर्जा और संसाधन नहीं खर्च करने पड़ेंगे, इस बजेट में PM विश्वकर्मा काउशल संबान योजना का भी अलान किया गया है, इससे हमारे पारंपारिक कारीगरों, हस्तसिल्पियों, कलाकारों के स्किल डेवलप्मेंट पर जोड दिया जा रहा है, PM विश्वकर्मा योजना इन कारीगरों को नया मार्केट भी दिलाने में मदद करेगी और इससे अनेक उत्पादों के बहतर दाम भी मिलेंगे, साथियों, भारत में एजुकेशन सेक्टर में तेजी से बढ़लाव लाने के लिए अकेडेमिया और इंडिस्ट्री की भूमी का और पार्टनर सी बहुत बड़ी है, इससे मार्केट की जरुवत के हिसाब से रिसर्च संभव हो पाएगी और रिसर्च के लिए इंडिस्ट्री से परियाप्त फंडिमी मिलेगी, इस बजेट में AI के लिए जिन तीन सेंटर्स अफ एक्सेलन्स की बात की गई हैं, उनमें इंडिस्ट्री, अकेडेमिया, पार्टनर्शिप मजबूत होगी, यह भी ताय किया गया है कि ICMR Labs को Medical College और Private Sector R&D टिम्स के लिए उप्लुप्द किया जाए, मुझे पूरा भरोसा है कि देश में R&D एकोसिस्टिम को मजबूत करने के लिए उठाए गए ऐसे हर कदम, प्राइवेट सेक्टर जादा से जादा फाइदा उठाएगा, साथियों, बजेट में जो निरने लिए गए हैं, उनसे हमारी होल अब गवर्मेंट अपरोज भी स्पस्ट होती है, हमारे लिए एजूकेशन और स्केलिंग सिर्फ इन से जुड़े मंत्रालाई या विभाग तक सिमित नहीं है, हर सेक्टर में इनके लिए संभावना है, ये सेक्टर हमारी एकोनोमी के बढ़ते साइज के साथ बढ़ते जा रहा है, मेरा स्कीलिंग और एजुकेशन से जुड़े स्टेक्वोल्डर से आगरह है कि अलग-अलग सेक्टर में आ रही इन अपर्चुनिटीज को स्टड़ी करें, इस से हमें इन नए सेक्टर के लिए जरूरी वर्क फोर्स तयार करने में आसानी होगी, अब जैसे आप भारत के तेजी से बढ़ते, सिविल अविशन सेक्टर से जुड़ी खबरों को देख, सुन रहे हैं, यह दिखाता है कि भारत की ट्रेवल और टूरिजम इंडर्स्टी का कित्ता विस्तार हो रहा है, यह रोजगार के बहुत बड़े माध्यम है, इसलिए हमारे स्केलिंग सेंटर्स और एजुकेशनल इंस्टिटिउट्स को इसके लिए भी कैप्रसिटीज तयार करनी होगी, मैं चाहूंगा जो युवा स्कील इंडिया मिशन के तहत प्रस्खशित हुए हैं, हम उनका भी अपडेटेड डेटाबेस तयार करें, क्योंकि कई ऐसे हुआ होंगे, जिनके स्किल्स को अपडेड करने की जरुवत होगी, डिजिटल टक्नोलोजी और एई आई के आने के बाद, हमारा ये प्रस्खशित वर्कफोर्स पीछे न छुड़ जाएं, हमें इसके लिए अभी से काम करना होगा, साथियों, मुझे पूरा विश्वास है, कि हाँ, fruitful discussions होंगे, बहतर सुझावाएंगे, बहतर समाधान निकलेंगे, और एक नए संकल्प के साथ, नए उर्जा के साथ, हमारी युवापीडी के उजवल भविश के लिए, इन महत्वपूर्ण छेत्र को आपके विचारों से सम्रुद्द कीजिए, आपके संकल्प से आगे बढ़ाईए, सरकार कंदे से कंधा मिला करके आपके साथ चलने के लिए तयार है, मेरी आप सब को इस वेबिनार के सभलता के लिए बहुत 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 शुकामनाएं हैं, धन्यवाद.